नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं द खबरदार न्यूज। आज हमारे साथ विंध्य के एक ऐसे कवि हैं जो इन दिनों सबसे ज़्यादा सुने और देखे जा रहे हैं। यूट्यूब पर पिछले महीने की बात करें तो लगभग 70 लाख से भी ज़्यादा लोग इन्हें देख चुके हैं। आज हमारे साथ हैं अमित शुक्ला जी। आइए स्वागत करते हैं। नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार अनुपम जी और पूरे खबरदार न्यूज़ को बहुत बहुत आभार, आपने हमें इस लायक समझा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। और हम आपसे जानना चाहते हैं कि एक कवि की जो जीवन यात्रा होती है वो कई दुखांतों से, कई सुखपूर्ण अनुभवों से जुड़ी हुई होती है। आप हास्य से जुड़े हुए कवि हैं, तो इस छोटी सी यात्रा या एक बृहद लंबी यात्रा की बात करें तो इस बारे में थोड़ा सा कुछ बताएं।
निश्चित रूप से देखिए, ये छोटी सी यात्रा तो नहीं होती है।
जी।
आ, वो किसी ने कहा था डोनाल्ड ट्रंप से कि आप एक रातों रात स्टार बन गए, तो उसने कहा कि शायद मित्र तुम्हें ये पता नहीं है कि वो रात कितनी लंबी थी।
जी। जी। जी।
तो कवि की जो यात्रा होती है वो देखने के लिए होती है कि अचानक से, जैसा आपने कहा कि पाँच मिलियन व्यूज पहुँचे और यूट्यूब पर तो सात आठ लाख दस लाख लोगों ने देखा, लेकिन जश्न पोएट्री पे पचास लाख लोगों ने देखा।
जी।
तो वो देखने के लिए होती है कि एक रात पे अमित शुक्ला फ्रंट पे आए, जिस लायक आपने मुझे समझा, यहाँ तक आप आए और लोग आते हैं।
जी।
लेकिन दरअसल वो कई सालों की, कई महीनों की यात्रा होती है जो यहाँ तक आपको पहुँचाती है।
जी।
और कवि की यात्रा की जहाँ तक बात की जाए तो बचपन से तो कई सारे मेरे मित्र अभी भी हैं जो मुझे अक्सर मेरे मुझसे पूछते हैं, पत्रकार बंधु भी पूछते हैं कार्यक्रम में कि आपको बचपन से ही शौक था साहित्य का, तो मुझे हंसी सी आ जाती है खुद पर, क्योंकि बचपन से मैंने कभी किसी भाषण प्रतियोगिता या किसी सांस्कृतिक कार्यक्रम तक में कभी हिस्सा नहीं लिया।
जी। जी।
कहीं भी मैंने विद्यालयीन जीवन में भी मैं इतना संकोची था कि मैं ऐसी जगह बैठता था कि जहाँ से शिक्षक मुझे अच्छे से देख भी ना सके, मुझे सामना करना ना पड़े।
जी।
और वो दौर अचानक से बदला, जहाँ तक जब मुझे मैं विद्यालयीन जीवन ख़त्म करके महाविद्यालयीन जीवन पे गया, भोपाल गया मैं पढ़ने के लिए, और रास्ते पर ही, ट्रेन पर ही मुझे एक आवाज़ सुनाई दी।
जी। जी।
छोटा मोबाइल होता था हम लोगों के पास, मल्टीमीडिया नहीं होता था उस समय पर, तो एक दोस्त के पास छोटा मोबाइल मल्टीमीडिया था, तो बगल से एक आवाज़ आई। मुझे तब ये भी पता नहीं था कि वो किसकी आवाज़ है, कविता है या गीत है, ये भी पता नहीं था।
जी।
हिंदी का ज्ञान तब तक मेरे पास, आज भी हालांकि ज्ञान मेरे पास नहीं है, मैं बहुत छोटा विद्यार्थी हूँ हिंदी माँ का, लेकिन उस समय की बात करूँ तो मेरे काम चलाऊ मैं केवल हिंदी व्याकरण सीखता था और हिंदी सीखता था हाँ, जितना मैं पेपर पास कर लिया जाए।
जितने में पेपर पास कर।
तो वो बगल की आवाज़ जो थी, बगल के कंपार्टमेंट की, मुझे थोड़ा सा भाई, वो मुझे तब पता भी नहीं था कि उस, मुझे ये लगा था कि ये गायक बहुत अच्छा गाते हैं।
जी।
मैं उन्हें अपने एक मोबाइल पर लिया, ब्लूटूथ से उस समय लिया लिया जाता था, अब तो उसका ज़माना भी शायद ख़त्म होने लगा, व्हाट्सअप का ज़माना आ गया, फेसबुक का। तो मैं अपने भोपाल पे अपने तन्हाई के दिनों पर काफ़ी सुनता था उसे, अब वो प्रभावित करती थी। बाद में मुझे पता चला कि वो किसी कवि कुमार विश्वास जी की रचना है। हालांकि तब से वो मेरे आज तक आइडल हैं और आज भी मैं उन्हें अपना आइडल मानता हूँ। और तब से पढ़ने और सुनने का दौर शुरू हुआ। वो जीवन में साहित्य की ओर मुड़ने का एक कदम था।
रुचि ऐसी बढ़ी किसी की लत लग ना जाए।
जी।
तो वो लत लगी और मोबाइल पे बड़े कवियों को सुनना, देखना, जहाँ तक भी संभव होता था इंटरनेट पे देखना।
जी।
और लाइव भी भोपाल के आसपास जितने कवि सम्मेलन होते थे उस समय पे लगभग नौ के आसपास की बात है, 2009-10 के आसपास की बात है, जितने कवि सम्मेलन सौ किलोमीटर की रेंज पर होते थे, वहाँ मैं रात रात भर ठंडी के दिनों में भी जा करके अपने व्यक्तिगत खर्च से, जबकि विद्यार्थी जीवन में ये सब संभव इतना सहजता से नहीं हो पाता, मैं जाता और दो ढाई बजे रात तक, तीन बजे रात तक कवि सम्मेलन चलता।
जी। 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 जी।
और कभी तो फोर व्हीलर गाड़ी में बैठ के चले जाते थे, जैसे आज मैं चला आता हूँ, लेकिन अब तो श्रोता एडवांस हो गए हैं, वो सब अपने अपने वाहन से सुनने आते हैं। उस समय पे बड़ी दिक्कत थी, हम बस से पचास पचास किलोमीटर दूर तक जाते थे। दो बजे तीन बजे कवि सम्मेलन समाप्त होता था और आप समझिए कि नशा कितना ख़राब होता है कि रात को तीन बजे अगर ऑटो भी करिए तो वह पाँच सौ में चार सौ में घर आपको पहुँचाएगी, तीन सौ में पहुँचाती थी। तो हम लोगों के पास इतना खर्च नहीं होता था, तो हम सुबह सात बजे तक बस का इंतज़ार करते थे, लेकिन ठंड में फुटपाथ पे बैठे और वही जो कविताएं हम सुनते थे रात भर, वही गुनगुनाते हुए, आग सेंकते हुए सड़क के किनारे वही बैठे रहते थे।
जी। वही गुनगुनाते जी।
तो ये नशा था। फिर धीरे धीरे मन में भाव आने लगे, उन्हें निकालने लगे।
जी। जी।
उसी समय हमें रीवा आना हुआ वापस, और वापस आए तो यहाँ के मंचों पर हमारे काव्य गुरु डॉक्टर राजकुमार शर्मा राज जी हैं, उन्होंने कहा आप मंच पर आइए।
जी। जी।
मैं मंच पर गया भी और मुझे पहली बार थोड़ा सा बड़ा लज्जित भी होना पड़ा, अपनी किसी के हंसी के पात्र भी होना पड़ा। और दरअसल वहीं से शुरू होता है कवि का सफ़र।
जी।
आप कोई भी काम कर रहे हैं, पत्रकारिता कर रहे हैं, खेल पर काम कर रहे हैं या गीत संगीत या कोई भी कला है, जो मन आपका कहता है आप करना चाहते हैं, लेकिन आप जब पहली बार हंसी के पात्र बनते हैं तो कुछ लोग होते हैं कि वहाँ से अपने आप को बैक टू पवेलियन ला देते हैं कि ये हंसी हंसी होगी, समाज क्या कहेगा, दुनिया क्या कहेगी।
जी।
और कुछ लोग होते हैं कि जो उस हंसी को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते, उस पर हावी होते हैं।
उसी हास को हास बना देते।
हाँ, और वहीं से सफ़र शुरू हुआ।
जी।
हमने मेहनत की लगातार, और दरअसल किसी भी सफलता को पाने के लिए केवल दो ही चीज़ें आवश्यक हैं, मेरा ये मानना है, मेरा अनुभव है पिछले कई चार पाँच वर्षों का ये अनुभव है कि दृढ़ निश्चय और कठिन परिश्रम, केवल दो ही चीज़ है जो आपको सफलता की कुंजी थोड़ी सी दिखा सकती है।
जी। जी। जी।
हमने मेहनत की, अपनी प्रस्तुति भी सुधारी, अपनी हिंदी व्याकरण भी बढ़ाया, हमने पढ़ा बड़े कवियों को। आज भी बहुत मैं पढ़ता हूँ, मैं रात में आज भी जब मैं बैठता हूँ तो केवल मैं और मेरी किताबें या मेरा मोबाइल, मैं अपने आप से सुनता हूँ या बातें करता हूँ।
जी।
फिर धीरे धीरे मंच मिलने लगे और आज माँ की कृपा है कि पचास लाख सत्तर लाख लोगों ने देखा, और ये सिर्फ माँ की कृपा हो सकती है।
जी।
आज भी मैं सीखता हूँ और अभी भी ये मेरी मंजिल नहीं है, मैं इसे और आगे ले जाना चाहता हूँ।
जी।
कहीं मैंने सुना था कि चाणक्य कहता है कि संतुष्टा द्विजा नष्टा असंतुष्टा च महीपति।
व्यक्ति को अपने काम से, अपने द्विज को अपने काम के प्रति संतुष्ट नहीं होना चाहिए।
संतुष्ट नहीं होना चाहिए।
जिस दिन ये हो जाता है कि हमने पूरा कर लिया है काम, वहीं से उसका विनाश शुरू हो जाता है।
जी।
हमें अपने काम के प्रति, अपने लक्ष्य के प्रति हमेशा भूखा रहना चाहिए। तो मैंने
और कहीं न कहीं मंज़िलें जो होती हैं तो एक पड़ाव होता है, उस पड़ाव के बाद भी सफ़र चालू रहता है।
निश्चित रूप से, और मेरा व्हाट्सअप स्टेटस भी आप देखेंगे तो आज भी यही लगा लगा है कि मैंने लिखा तो बहुत कुछ है, पर अभी लिखना बहुत कुछ है।
जी।
अभी मैंने कुछ भी नहीं लिखा है, कुछ भी नहीं किया है माँ के लिए के लिए केवल एक विद्यार्थी हूँ, मुझे और आगे अभी बहुत कुछ करना है। आप सबका सहयोग रहा और जो मुझे देखते हैं, जो मुझे सुनते हैं, उन सबका अगर स्नेह रहा तो निश्चित रूप से कुछ आगे भी काम होंगे।
जी। जिस प्रकार से कुमार विश्वास जी से जब पूछा जाता है कि उनकी बेहतरीन रचना कौन-सी है, तो वो अक्सर बोला करते हैं कि शायद अभी लिखी नहीं है।
जी।
उसी तरीके से कुछ आप भी सोचते हैं शायद।
जी, निश्चित रूप से। आ, कभी कभी ये नहीं सोचता है कि मैंने अच्छा लिख लिया है।
जी।
ये जिस दिन ये मन में आ गया कि मैंने बहुत अच्छा लिख लिया है, उस दिन से शायद हमारी कलम रुकने लगेगी। तो हमें अभी बहुत कुछ लिखना है।
जी।
माँ की कृपा रही तो आगे और कुछ लिखने का प्रयास करूँगा।
तो ये तो रही एक छोटी-सी दिखने वाली यात्रा की एक लंबी-सी विस्तृत चर्चा। अब हम आपसे जानना चाहते हैं कि हर कवि अक्सर हमने देखा है कि वो साहित्य से जुड़ा हुआ नहीं होता है और हो सकता है कि आपके जीवन में भी ऐसी ही चीज़ें हों कुछ। तो आपकी पहली कविता तक का सफ़र और उसके पूर्व की जो आपकी एक शैक्षणिक चीज़ें थीं, उस चीज़ के बारे में थोड़ा-सा दर्शकों को अवगत कराएँ।
जी। मेरी विद्यालयीन जीवन यहीं रीवा से ही सरस्वती स्कूल निराला नगर से हुआ। यहीं पास में ही निराला नगर स्कूल है मेरे शहर में ही, और मैं वहाँ दूसरी से लेकर बारहवीं तक मैंने वहीं विद्यालयीन जीवन अपना बिताया है।
जी।
और कहीं ना कहीं निश्चित रूप से आज कविता का जो संस्कार है वो कहीं ना कहीं शिशु मंदिर का भी संस्कार है, क्योंकि उस आज भी और उस टाइम पर भी शिशु मंदिर का संस्कार एक निश्चित रूप से आपको बहुत कुछ सिखाता है।
जी।
और कहीं ना कहीं आपके विद्यालयीन जीवन का असर परोक्ष या अपरोक्ष रूप से आपके अंदर हमेशा बना रहता है। तो वो मेरा विद्यालयीन सफ़र था। वहाँ से मैं तकनीकी शिक्षा के लिए गया, लेकिन कहते हैं ना कि दिल लगा गधी से तो परी किस काम की <laughs> तो शायद तकनीकी क्षेत्र पे नहीं जाना लिखा था।
जी। परी किस काम की। जी।
और दिल की आवाज़ एक आई कि नहीं ये करना चाहिए, रुचि बढ़ी, कुछ लोगों से संपर्क हुआ और मैं उसी काम पे लग गया। और जब जब ऐसा हुआ कि मुझे ये लगा कि मुझे इस काम में शायद मैं इतना आगे नहीं जा पाऊँगा, क्योंकि आपका एक, मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हमारे समाज की एक थोड़ी सी मानसिकता, जिस थोड़ा सा कला के प्रति लोगों की मानसिक स्थिति छोटी है।
जी, कला को लेकर के थोड़ा-सा जी।
आप बाहर जाएंगे महानगरों पर तो शायद इस विकास हो चुका है।
जी।
आप देखेंगे पाँच साल छः साल का लड़का रियलिटी शो में आ जाता है, डांस करने आ जाता है, उसके माँ बाप उसको लेकर के आते हैं। लेकिन हमारे समाज में थोड़ा सा कला को लेकर के कहाँ गाने बजाने जा रहे हो, क्या कर रहे हो, हमारा बच्चा तो बिगड़ गया, ये ये होती थी। तो वो डर मेरे अंदर भी समाया था कहीं ना कहीं, निश्चित सबके अंदर होगा कि माता पिता इतनी मेहनत से यहाँ लेकर आएंगे और उनको अगर हम अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे सके तो ये हमारे लिए थोड़ा सा, जबकि हालांकि मेरा परिवार मुझे हमेशा सदैव सपोर्ट किया और उनका ये था कि करना जो करना है करना, सोच समझ कर करना, बस हो गया। और मेरी माता पिता हालाँकि कला से संबंधित मेरे परिवार में कोई शायद सात आठ पुश्तों में कोई नहीं था।
जी।
हाँ, कोई पापा जी मेरे चिकित्सा क्षेत्र पर हैं और माता जी मेरी शिक्षा विभाग में हैं। और उनने लेकिन इतना कहा कि जो भी करना सोच समझ कर करना। तो रात पर कभी जब भी जब दो तीन चार साल पहले की बात है, तीन साल पहले की, कि ये सब सोचता था मैं कि अगर मुझे नहीं मिली सफलता, उतना ज़्यादा नहीं गेन कर पाया तो क्या होगा। लेकिन फिर ये लगता था कि अगर ये चीज़ें हर व्यक्ति सोच ले, अगर सचिन तेंदुलकर या लता मंगेशकर जी या तो कोई ये सोच लेता कि नहीं ये क्रिकेट खेलना मेरा साइड काम है, मुझे और भी कुछ करना चाहिए, तो शायद आज सचिन तेंदुलकर सचिन तेंदुलकर नहीं होते।
जी। जी, बिल्कुल। एकाग्रता होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
निश्चित रूप से आपको तय करना होगा कि हमें करना क्या है, और जब ये तय हो जाए कि हमें करना क्या है तो उस पर मेहनत करने के बाद आपको ये सोचना ज़रूरी है कि अब हमें यही करना है।
जी। जी।
ये सबसे बड़ी बात है।
जी, आपने काव्य यात्रा शुरू करने से पहले काफ़ी टाइम तक बड़े लोगों को सुना, बड़े कवियों को सुना है।
जी।
तो अ, लेकिन जो कवि के जीवन का पहला मंच होता है, जो पहली कविता होती है, वो एक बहुत ही प्रासंगिक कह सकते हैं कि दौर होता है। उस दौर के बारे में आपके पहले मंच में आपने जो सुनाया था, जो लोग का अनुभव मिला आपको, अगर स्मरण हो तो उस बारे में थोड़ा-सा बताएँ।
देखिए पहले मंच जब मेरा पहला मंच था तो उस समय की रचनाएँ तो आप ना सुनिए तो बेहतर है, क्योंकि वो रचनाएँ नहीं होती थी, वो तो केवल भाव होते थे, और जो शायद अब सुनने के लायक भी नहीं है अच्छे।
जी। जी। जी।
मैंने रचनाएँ बाद में लिखी, जब मैं मंच पर गया तो जो मेरे अंदर के भाव थे वही मैंने बताया और कहा, और वो शायद चार पंक्तियाँ मेरी ज़रूर थीं, माँ पर मैंने लिखा था, और वो माँ पर रचना मैं हमेशा पढ़ा, शायद उस समय उस पर त्रुटि भी थी, लेकिन मेरे भाव थे, मैं वही आपको सुना देता हूँ माँ पर।
जी। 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 जी।
बचपन से लगता है इंसान को कि हम बड़े हो जाएं, बड़े होकर के लगता है कि फिर वहीं माँ की गोद में चले जाएं, क्योंकि वो उलझन बर्दाश्त नहीं होती। बचपन में लगता है कि बड़े हो गए, अच्छा जल्दी से बड़े हो जाते हैं। चार पंक्तियाँ वही मैं आपको सुनाता हूँ।
जी, बिल्कुल स्वागत।
शायद उस पर अब बहुत त्रुटि भी है, मुझे भी लगता है, लेकिन वो मेरे तब के भाव थे और मैंने उसको बदलना भी नहीं चाहा कभी। कि लगता था पहले बड़ा मैं भी हूँ, पैरों पे अपने खड़ा मैं भी हूँ, लगता था पहले बड़ा मैं भी हूँ, पैरों पे अपने खड़ा मैं भी हूँ, बेचैन अब हूँ तो लगता है फिर से गोदी में माँ की पड़ा मैं भी सोऊं। यही ये।
जी। और आप मूलतः हास्य रस के कवि हैं, लेकिन कवि और काव्य वो अपने अंदर सारे के सारे रसों को समाहित रखता है।
और आज के दौर की अगर बात करें, अभी पिछले दिनों की बात करें तो देश में एक बहुत ही बुरी घटना हुई डॉक्टर प्रियंका के साथ रेप और मर्डर हुआ उनका। और ऐसी घटनाएँ अक्सर हम सुनते रहते हैं। बड़ा ही दुखद विषय है ये कि सिर्फ कुछ मोमबत्ती की यात्राएँ निकाल दी जाती हैं, कुछ कैंडल मार्च कर लिए जाते हैं, कुछ नारे लगा लिए जाते हैं और उसके बाद उसके दूसरे ही दिन फिर से कोई ऐसी घटना घट जाती है। तो आप बेटियों को लेकर के भी आपकी एक काफ़ी रचना प्रचलित है, उस रचना को हम दर्शकों को आपके माध्यम से सुनाना चाहेंगे।
मैं निश्चित रूप से आपको बेटी की रचना सुनाऊँगा अनुपम जी, और मैं दरअसल सोच नहीं रहा था कि आप उस मुद्दे पर जाएंगे, क्योंकि अभी आज कल से ही लेकर के मेरी सोशल मीडिया पर कई लोगों से शायद बहस भी हो गई।
जी। जी।
बहस क्या, वो तो तर्क कुतर्क है और क-, लोगों की सोच है।
जी। जी।
निश्चित रूप से उस मुद्दे पर कई सवाल हैं और अब तो मोमबत्तियां नहीं, अब तो मुझे मीडिया का एक कैमरा लगा हुआ है, देश तक बात पहुंचेगी।
जी। जी।
शायद ये जो काम पुलिस ने किया है इन चार दरिंदों के साथ, निश्चित रूप से ये हमारे न्याय व्यवस्था पर, न्यायपालिका पर तमाचा है एक।
जी।
जो काम न्यायपालिका को करना चाहिए था वो आज पुलिस को करना पड़ रहा है। और हम रोज़ पुलिस को गाली देते हैं हर जगह कि पुलिस ने गलत किया, ये किया, लेकिन एक काम जो पुलिस ने किया है, मुझसे भी लोग पूछते हैं कि क्या पुलिस ने अच्छा काम किया, सही काम किया या गलत काम किया है।
जी।
शायद हो सकता है कि पुलिस ने गलत काम किया हो लोगों की नज़र में, क्योंकि उसे न्याय व्यवस्था से फांसी की सज़ा दिलवानी चाहिए थी, लेकिन हमारी न्याय व्यवस्था ऐसी है, हमारे देश का कानून ऐसा है कि आज गुड़िया, दामिनी, तमाम ट्विंकल, आस ट्विंकल, आसिफा, न जाने कितनी बच्चियां हैं जिनका न्याय अभी कटघरे पर है और जिनकी आत्मा आज भी ये इंतजार कर रही है कि उन दरिंदों को कब फांसी होगी।
जी, न जाने कैसे इतने ना
उन्हें बेल मिल जाती है और उन दरिंदों को बेल मिलती है और अगले दिन वो बच्ची जो रेप केस में फंसी थी उसको जिंदा जला दिया जाता है। उन्नाव की घटना अभी आपके सामने आई है।
जी, बहुत बुरी घटना हुई।
तो ये, ये इस समाज के लिए हम थे नहीं थे, हमें उन दरिंदों को सजा न्यायपालिका से दिलवानी चाहिए थी।
जी।
लेकिन जब ये नहीं हुआ तब आखिरकार जो लोगों ने ये हथकंडा अपनाया कि उन्हें एनकाउंटर में मार दिया गया और वो दरिंदे उनको जिस तरीके से मारा गया, तो मैं तो ये समझता हूँ कि भगवान श्री कृष्ण जब महाभारत के युद्ध पर खड़े थे और कर्ण से उन्होंने, कर्ण ने कहा कि मैं पहिया बना लूँ उसके बाद तुम युद्ध करो, तो अर्जुन ने, भगवान श्री कृष्ण ने यही कहा था कि कर्ण अब तुम्हें न्याय याद आ रहा है।
जी। जी। जी।
उस वक्त न्याय तुम्हें ध्यान नहीं आ रहा था जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था, उस वक्त न्याय कहाँ था जब अभिमन्यु को सप्त महारथियों ने मिलकर मारा था। तो जब सीधी उंगली से घी ना निकले तो कहीं ना कहीं उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। तो इन दरिंदों का शायद यही खौफ है, अगर डर नहीं होगा तो निश्चित रूप से अपराध बढ़ेंगे। और हमारी न्यायपालिका ऐसी है कि वो अपराधी बेखौफ होते जा रहे थे धीरे धीरे, और आज एक डर का माहौल बना है। लेकिन शायद इस बच्ची से उसको आत्मा को शांति मिली हो या ना मिली हो, लेकिन प्रभु से मेरी यही आराधना है, कामना है कि किसी की बच्ची के साथ ऐसा ना हो, किसी बहन के साथ ऐसा ना हो। मेरी एक आत्मा की कविता है, दर्द की कविता है, जो मैं आपको सुना देता हूँ, जो शायद बहुत सुनी भी गई है। और जितनी बार फरमाइश होती है मंच पर या कहीं भी मुझसे इस कविता को सुनने की, तो मेरी आत्मा थोड़ी सी व्यथित होती है, लेकिन मैं सुनाता हूँ आपको, निवेदन करता हूँ, सुनेगा। दो से ढाई मिनट छंद मुक्त रचना है ये, निवेदन करता हूँ, सुनेगा।
जी।
कि कल रात, केवल भूमिका इतनी है कि जब मैं पति बना तो हर पुरुष का सपना होता है पति बनने के बाद पिता बनना।
जी।
जब मैं पिता बनना तो बनना चाहा तो कवि की कल्पना कहाँ से कहाँ तक गई। तमाम उन बच्चियों की चीखें आप अपने अंतरात्मा में थोड़ी देर के समेटिए और कविता दो से ढाई मिनट। कि कल रात, कल रात मैंने एक सपना देखा, सपने में कोई अपना देखा, एक अजनबी सी सूरत थी, देखने में बड़ी खूबसूरत थी। मैंने पूछा क्यों मौन हो तुम, मैंने पूछा क्यों मौन हो तुम, प्यारी ये तो बताओ कौन हो तुम। बोली, बोली अभी तक धरती ने मुझे जाना नहीं, बोली अभी तक धरती ने मुझे जाना नहीं, पापा क्या आपने भी मुझे पहचाना नहीं। मैं, मैं बहुत ही जल्द किलकारी मारने वाली हूँ, मैं बहुत ही जल्द किलकारी मारने वाली हूँ, आपकी बेटी बनकर धरती में आने वाली हूँ। आंसू खुशी के छलकने लगे, पिता पुत्री जब सपने में मिलने लगे। मैंने कहा कन्यादान, मैं उस बच्ची से क्या कह रहा था, मैंने कहा कन्यादान, कन्यादान महादान है, ये वेदों की शिक्षा थी, और किसी बेटी का पिता बनूं ये मेरी भी इच्छा थी। इसलिए सारे दुख दारिद्रों को हर जाओ, बिटिया लक्ष्मी बनकर आ मेरे घर जाओ, तुम्हारे आने पर खुशियां मनाऊंगा, नाच गाना और जलसा कराऊंगा, तुमको कांधे पर बिठाऊंगा, पालने पर झूला झुलाऊंगा, उंगली पकड़कर स्कूल पढ़ने ले जाऊंगा, पढ़ा लिखा कर बड़ा अफसर बनाऊंगा। अरे आओ, अरे आओ, देखो तो बेटी मेरा देश कितना खूबसूरत है, जहाँ हर बाला देवी की मूरत है। मैं उस बच्ची को इस माटी का गुणगान सुना रहा था। मैंने कहा अरे आओ देखो तो बेटी मेरा देश कितना खूबसूरत है, जहाँ हर कन्या देवी की मूरत है। जब कोई अपने सत्कर्मों का फल पाता है तब वह इस धरा पर जन्म लेकर आता है। इतना सुनते ही कविता का फिर यूटर्न मारिएगा, इतना सुनते ही उसकी सिसकियां फूट पड़ी और वो गुस्से से मुझ पर टूट पड़ी। बोली सच है, बोली सच है, कभी देवता पैदा हुए थे इस देश में, अब तो बस दरिंदे घूमते हैं यहाँ इंसानी वेश में। आप कहते हैं तीन साल की बच्ची, पाँच साल की बच्ची सुबह अखबार पढ़ने उठी है तो अखबार का पहला पेज केवल इन्हीं दरिंदों से भरा रहता है, आत्मा को रहती है। बोली आप, आप कहते हैं यहाँ कन्या देवी मान ली जाती है, फिर क्यों उसी देवी की अस्मत लूट ली जाती है। मैं, मैं जैसे ही अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊंगी, वो बच्ची मुझसे और क्या कह रही थी, अंतिम चार छह पंक्तियां समेटिएगा कि मैं जैसे ही अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊंगी आपको पता भी नहीं चलेगा कब बड़ी हो जाऊंगी। पिता के लिए पुत्री कभी बड़ी नहीं होती है। मैं जैसे ही अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊंगी आपको पता भी नहीं चलेगा कब बड़ी हो जाऊंगी। अरे आपका कलेजा तो उस वक्त दर्द से मचल जाएगा जब कोई भेड़िया आपकी खिलखिलाती कली को कुचल जाएगा, और आप, आप उस भयानक दर्द को फिर सह नहीं पाएंगे और उस घटना के बाद समाज में इज्जत से रह नहीं पाएंगे। इसलिए क्षमा कर देना हे पिता, क्षमा कर देना। हम सब रोज बिटिया मांगते हैं लेकिन उस बच्ची का दर्द, हे पिता क्षमा कर देना, मांगना तो भले कुछ मांग लेना ईश्वर से तुम, लेकिन भूल से भी औलाद अपनी बिटिया ना मांग लेना तुम। धिक्कार है, अंतिम चार पंक्तियां, धिक्कार है जहां लोग जानवर से भी बदतर सोच पालते हैं और एक मासूम बच्ची के शरीर को नरपिशाच नोच डालते हैं। आप जैसे कई पिताओं के सपने यूं ही टूटते रहेंगे। क्या किया था मैंने, दामिनी की माँ ने, पिता ने और ट्विंकल, आसिफा, तमाम बच्चियों के पिताओं ने क्या किया था? एक सपना ही तो देखा था। आप जैसे कई पिताओं के सपने यूँ ही टूटते रहेंगे, यूँ ही टूटते रहेंगे, जब तक समाज में वहशी दरिंदे आवारा घूमते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार।
एक बहुत ही कह सकते हैं कि वेदना से भरी हुई और क्षोभ से भरी हुई एक रचना है जो आज के वास्तविक स्थिति का पूरे तरीके से विस्तृत वर्णन करती है। और कहीं ना कहीं इस तरीके की घटनाएँ हमारे पूरे के पूरे देश को हिलाने वाली होती हैं, लेकिन दुर्भाग्य की बात है और दुख तब होता है जब निर्भया जैसे केस होते हैं और जो पूरे देश को हिला देते हैं, उसके बावजूद भी आज तक उन दरिंदों को फांसी की सज़ा नहीं दी जाती है। और तब हैदराबाद में चार आरोपियों को एनकाउंटर में मारा जाता है, ऐसी स्थितियाँ बनती हैं। तो कहीं ना कहीं एक सवाल हमारी कानून व्यवस्था पर भी बड़ा सवाल खड़ा होता है। और इस स्थिति को देखकर, निर्भया केस को देखकर कि ऐसा भी लगता है कि इन दरिंदों के लिए क्षमा या याचिका जैसी बातें होनी ही नहीं चाहिए, और अगर होनी भी चाहिए तो बहुत ही जल्द फैसला होना चाहिए। राष्ट्रपति जी के द्वारा अभी तक उस मामले को लेकर के सही तरीके से कोई भी बयान या उस याचिका को खारिज नहीं किया गया है, बहुत ही दुखद है। इस बारे में आप क्या सोचते हैं?
देखिए, मैं मैं इस कविता को पढ़ते हुए भावुक हो जाता हूँ।
जी।
मैंने आपको बताया कि इस मुद्दे को लेकर के मुझसे लगातार सोशल मीडिया से भी कई लोग कुतर्क करते हैं।
जी। जी।
मैं ये नहीं चाहता कि कानून के मंदिर पर कोई दाग आए।
जी।
मैं भी ये चाहता हूँ कि कानून व्यवस्था हमारे हिंदुस्तान पर है और उसी के तहत न्याय हो किसी को। लेकिन जब कानून व्यवस्था इतनी लचीली हो कि किसी बेटी के साथ गलत उसको बलात्कार करके उसको ज़िंदा जला दिया जाए या उसको सिलबट्टे की तरह सर कुचल दिया जाए और उसके माँ बाप और उस बच्ची की आत्मा वर्षों तक ये इंतज़ार करती रही कि, कि हमारा हमारा न्याय होगा, हमें उस न्याय के मंदिर से न्याय मिलेगा।
जी।
और उन दरिंदों को ऐसे ऐसे वकील मिल जाते हैं, मैं क्षमा चाहता हूँ, ऐसे ऐसे वकील मिल जाते हैं कि जो शायद उन दरिंदों को बेल दिला देते हैं, बेल मिल जाती है, वो बाहर आते हैं, खुले में घूमते हैं, वर्षों तक केस चलता है। मैं क्षमा चाहता हूँ, लेकिन मुझे ये बात कहने में कोई दिक्कत नहीं है, कोई शर्म नहीं है, कोई डर नहीं है कि आज सिर्फ पैसे के दम पर न्यायालय पर लोग बरसों तक अपना केस चला करके और शायद केस जीत भी जाते हैं। कई कई बच्चियों की आत्मा तो ये इंतजार करती रहती है कि हमें न्याय मिलेगा। जब ऐसे लचीले कानून व्यवस्था के देश पर हम और आप टिके हैं तो कहीं ना कहीं ऐसे कदम उठाने ज़रूरी हैं कि अपराधियों के मन में ये खौफ हो कि अगर किसी बच्ची के साथ हम गलत करेंगे तो हमें सिर्फ और सिर्फ मौत मिलेगी। हम पुलिस को दिन रात गाली देते हैं, पुलिस पर दिन रात हास्य करते हैं। मैं एक हास्य कवि हूँ, मैं मंच पर चढ़ता हूँ तो सामने कई पुलिस वाले खड़े रहते हैं, लेकिन मैं उनसे हास्य करता हूँ, मैं उनके थोड़े बहुत मजाक भी उड़ा लेता हूँ, हंसता हूँ, एक हास्य का माहौल होता है। लेकिन मैं ऐसे समय में सलाम करता हूँ हैदराबाद पुलिस को, जिसने ये साहस दिखाया है। कानून व्यवस्था अगर अपना काम सही ढंग से नहीं कर रही है तो हम कहीं ना कहीं सीधी उंगली नहीं टेढ़ी उंगली से भी निकालेंगे, जिससे एक बच्ची की आत्मा को शांति मिलेगी और उसके माता पिता की थोड़ा सा कलेजे को ठंडक पहुंचेगी।
आपकी इस कविता ने हमें भी काफ़ी भावुक कर दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं हम अपने प्रोफेशन को लेकर के आपसे एक रचना और सुनना चाहेंगे। आप मूल रूप से हास्य के कवि हैं, तो हम जानना चाहेंगे जिस रचना ने आपको हास्य के मंच के शिखर पर एक तरह से लाने का काम किया है, उस रचना के बारे में, उस रचना से थोड़ा सा दर्शकों को अवगत कराएँ।
जी। ऐसा तो कोई एक रचना किसी को नहीं, मेरी जो सबसे पॉपुलर रचना है वो बेटी पर ही है।
जी, वो तो आपने जैसे कि हमने सुना अभी के
लेकिन हास्य पर मैं आपको सुना देता हूँ। मैं ताज़ा मुद्दों पर ज़्यादातर मेरी टिप्पणियाँ और ज़्यादातर वो हास्य होते हैं। अभी एक ताज़ा मुद्दा चल रहा है, पुरुष पीड़ित पर्व एक बीता है, उसी से संबंधित एक हास्य की मैं चार पंक्तियाँ आपको सुना देता हूँ। हास्य हंसना स्वास्थ्य के लिए बहुत आवश्यक है और हंसते रहना भी चाहिए, ज़िंदगी में मस्त रहना चाहिए। चार पंक्तियाँ सुनिए, मैं हास्य की आपको ताज़े मुद्दे से सुना देता हूँ कि इस दौर में श्रीमान पति हो गया बेहाल, घर वाली मूलधन ब्याज मांग रही है। इस दौर में श्रीमान पति हो गया बेहाल, घर वाली मूलधन ब्याज मांग रही है। उपहार मांगने की है प्रथा पुरानी यहाँ, चूड़ी बिंदिया सिंगार साज मांग रही है। दौर महंगाई वाला इतना है विकराल, बीबी जो कभी न मांगी आज मांग रही है। सोना नहीं चांदी नहीं गहनों के बदले में, इस करवा चौथ में प्याज मांग रही है। सोना नहीं चाहिए ऐसे
ये प्याज को लेकर के, देश की महंगाई को लेकर के कहीं ना कहीं एक हास्य से जुड़ी हुई ऐसी रचना है जो पूरी तरीके से महंगाई व्यवस्था पर व्यंग करती हुई नजर आती है।
कवि यही काम कर सकता है कि अपने इशारों पर ही थोड़ी थोड़ी बातें करता है, और यही कवि का काम है कि ठहाके बस नहीं, ठहाकों के साथ कवि एक समाज को एक संदेश दे, एक व्यवस्था पर व्यंग करे, यही कवि का काम है। और कवि और पत्रकार निश्चित रूप से दोनों यही काम करते हैं कि समाज को एक नई दिशा, नया संदेश दें, तभी एक हमारा और आपका उद्देश्य पूरा होता है।
The Khabardar news की तरफ से मैंने आपसे बातचीत की, आपसे बातचीत करके काफ़ी अच्छा लगा। और अब हम अंत में आपसे कोई एक और प्रचलित रचना सुनने की इच्छा रखते हैं।
निश्चित रूप से एक संदेश मेरा और है जो सबसे ज़्यादा वो वायरल है। मैं संस्कारों के बिगड़ते मौसम पर भी व्यंग करना मेरी आदत है। मैं चाहे वो मैं ज़्यादा व्याकरण को पकड़ के नहीं चलता हूँ, मैं भाव पर ज़्यादा ध्यान देता हूँ, मेरी एक आदत है और कई लोग मुझे समझाते भी हैं, लेकिन मैं भाव पर विशेष ध्यान। आज ये आकाश से उतरते हुए 200 टीवी चैनल्स जो हैं, कहीं ना कहीं कुसंस्कार हमारों तक हमारे तक पहुँचा रहे हैं।
जी।
इन कुसंस्कारों का ही प्रभाव है कि आज माँ बाप अपने बच्चों से ये उम्मीद नहीं करते कि मेरा बेटा मुझे खाना देगा या नहीं, बल्कि इस बात की भी चिंता करने लगे हैं कि मेरा बेटा मेरी चिता को आग देगा या नहीं।
जी।
चार पंक्तियाँ वो मेरा अंतिम मैं आपको सुना देता हूँ।
जी।
और जो व्यंग है एक समाज के प्रति, तमाम तरह की विसंगतियाँ हैं। एक विसंगति ये थी कि मैं एक जगह गया था, मैं आपको घटना बता देता हूँ, आपने पूछा तो। एक जगह श्रद्धांजलि सभा थी, मैं वहाँ गया था, शोक सभा थी।
एक मोहल्ले में ही दूर के सज्जन थे, सयाने थे, पचहत्तर अस्सी के करीब थे। हस्बैंड वाइफ केवल बूढ़े बुढ़िया रहते थे। चार बेटे थे उनके, चारों बेटे परदेश से नौकरी करते थे। जब मोहल्ले वालों ने उनको और रिश्तेदारों ने बताया कि आपके पिताजी दिवंगत हो गए हैं, तो वो आए और चारों एक कमरे में बैठ गए। तो ये लगा कि शायद वो तैयारी कर रहे हैं कि आगे का कार्यक्रम कैसे किया जाए। धीरे धीरे जब बात कानों में पहुंचते पहुंचते पहुंची तो ये पहुंची कि वो चारों इस बात पर डिस्कशन कर रहे थे कि पिताजी को दाह संस्कार कौन करेगा, बड़े भैया करेंगे, छोटे भैया करेंगे कि कौन करेगा। तो कोई कह रहा था कि मुझे तो शुगर की बीमारी है, मैं डायबिटीज़ वाला पेशेंट हूँ, मैं कैसे कर पाऊँगा, मुझे तेरह दिन नहीं वो हो पाएगा। कोई कह रहा था कि मुझे तेरह दिन की कंपनी से छुट्टी नहीं मिलेगी, मैं तो आज दाह संस्कार करके कल चला जाऊँगा, तो कैसे हो पाए। एक अंतरात्मा में दुख होता है कि माँ बाप बचपन से लेके जिस बच्चे को कितना कितने सपने सजोते हैं, एक ऐसा भी दिन आता है कि उसे केवल उसकी चिता को आग लगाने के लिए समय नहीं है। चार पंक्तियां देखिए, निवेदन करता हूँ, सुनेगा कि खुशियां न पूछो यार पुत्र पैदा होने पर। बच्चे के पैदा होने पर कितनी खुशियां मनाई जाती हैं घर में, एक आशा से, एक उम्मीद से। वो उम्मीद एक एक स्टेप पर कैसे बदलती है, देखिए। खुशियां न पूछो यार पुत्र पैदा होने पर, परिवार वाले लोग नाचते व गाते हैं, बेटे की संवारने के लिए जिंदगी को रोज माता पिता सपने भी कितने सजाते हैं। वक्त का ये खेल देखो बेटे जब कमाने लगे, समय बदला, वक्त का ये खेल देखो बेटे जब कमाने लगे, सपने माँ बाप के वो आंसू बन जाते हैं। और अंतिम पंक्ति में एक शब्द का दो अर्थ में प्रयोग किया है, अगर अंदर तक पहुंचे तो फिर कैमरे के उस पार के लोग भी अपना स्नेह देंगे मुझे। वक्त का ये खेल देखो बेटे जब कमाने लगे, सपने माँ बाप के वो आंसू बन जाते हैं। कंधे पे पिता ने जिन बेटों को घुमाया कभी, वही बेटे आज कंधा देने में लजाते हैं। कंधे पे पिता ने जिन बेटों को घुमाया कभी। बहुत बहुत आभार आपका, आपने इतना समय दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। The Khabardar News आपकी उम्र में आपके द्वारा सुनाई जाने वाली रचनाओं के द्वारा ऐसे ही हास्य और ऐसे ही व्यंग और कहीं ना कहीं भारतीय संस्कृति से जुड़े हुए ऐसी ही वास्तविक स्थितियां देखने को मिलती रहेंगी, ऐसी शुभकामनाएं आपको देता है। अपना अमूल्य समय देने के लिए The Khabardar News आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता
बहुत बहुत आभार अनुपम जी, बहुत बहुत आभार पूरे खबरदार न्यूज़ को, धन्यवाद।
है। जी, तो ये थे हमारे साथ अमित शुक्ला जी, विंध्य के एक बड़े कवि जो इन दिनों सबसे ज़्यादा देखे और सुने जा रहे हैं। देखते रहिए The Khabardar News। नमस्कार, धन्यवाद।
खबरदार हिंदी न्यूज़ चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए The Khabardar Hindi News चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।